Hello students, I am Gurvinder Kaur, Senior Faculty Abhimanu IAS. A very warm welcome all of you in this session. और आज हम यहाँ पे पंजाब पीसीएस से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले तो स्टूडेंट्स मैं आपको ये बता दूँ कि नोटिफिकेशन जो है फॉर द पंजाब पीसीएस वो कभी भी आउट हो सकती है, राइट? तो नोटिफिकेशन का ऐसा तो है नहीं कि नोटिफिकेशन आई और आपने उसी दिन जस्ट बुक्स उठाई और फिर आपने पढ़ा फटाफट से, है ना, वन पेज सेकंड पेज और फिर ऐसे करके आपने ये पॉलिटी कवर की और फिर आपने ये ज्योग्राफी कवर की और सब कवर करने के बाद फटाफट और आप पेपर बैठे और आपका पेपर क्लियर हो गया। This is not the college exam कि आपने एक रात पहले पढ़ाई की और एग्ज़ाम आपका you know जितनी परसेंटेज आपको लेनी चाहिए थी थर्टी थ्री परसेंट एक मिनिमम स्कोर रहता है, उससे जितने भी ऊपर ले जाओ अच्छा ही है, राइट? कोई मेरिट कितनी खास वैल्यू है नहीं इंडिया में, राइट? तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बट हाँ, जब कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की बात आती है तब तो पॉइंट फाइव मार्क्स भी बहुत बार इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि कई बार तो वो भी ऊपर नीचे हो जाए तो इतने में ही या तो आप आउट हो जाते हो या आप इन हो जाते हो। तो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को लेकर जो एटीट्यूड होना चाहिए स्टूडेंट्स का वो बहुत ही डिफरेंट होना चाहिए। वो तभी हो सकता है स्टूडेंट जब आपका you know आप एक आ, आपकी जो नो you know आपकी जो थॉट्स है, राइट, वो बहुत ही क्रिस्टल क्लियर है कि हाँ जी मुझे जो है वो प्रिपेयर करना है फॉर द पंजाब पीसीएस, और फिर आप बिना ऐसे कुछ भी वो किए प्रिडिक्शन लगाई कि हाँ जी नोटिफिकेशन आएगी मैं तभी करूँगा, या जब मेरा फ्रेंड बोलेगा तब मैं करना स्टार्ट करूँगी, या जब मेरे घर वाले बोलेंगे तब करूँगी, या मैं इस काम से फ्री होकर करूँगी, ऐसा कोई एटीट्यूड वो रखती नहीं है, राइट? उनको डे वन से एक बात क्लियर होती है कि I will become PCS officer in 2024, और वो उसी दिन से अपनी प्रिपरेशन जो है वो स्टार्ट कर देते। तो बिल्कुल ऐसा ही एटीट्यूड होना भी चाहिए। इवन अगर आप किसी टॉपर से बात करोगे, किसी भी सेलेक्टेड ऑफिसर से बात करोगे, तो वो आपको उसके अंदर वो एटीट्यूड नज़र आएगा, बिल्कुल देखने को मिलेगा आपको। तो स्टूडेंट्स बिना वेट किए आप फटाफट से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, राइट? तो यहाँ पे एक स्टूडेंट की बहुत ही you know एक इंपॉर्टेंट क्वेरी कह लो, या बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स हमसे पूछने, मतलब मेरे से बहुत सारी क्वेरीज पुट करते हैं regarding the UPSC versus PPSC. क्योंकि स्टूडेंट्स ये बोलते हैं कि मैम मैं यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रही हूँ या कर रहा हूँ तो पीपीएससी तो मेरे लिए खेल है, जिस दिन भी नोटिफिकेशन आएगी मैं पेपर में बैठूंगी और मेरा पेपर क्लियर हो जाएगा। बिकॉज uh, अगर मैं यूपीएससी की बात करूँ स्टूडेंट्स तो नो डाउट अबाउट दैट कि यूपीएससी में आप वही जनरल स्टडीज़ के सिलेबस पढ़ते हो, वही पढ़ते हो आप जनरल स्टडी का सिलेबस जो आप यूपीएससी पीपीएससी में भी पढ़ते हो, राइट? वही आपकी पॉलिटी, वही आपकी पॉलिटी, राइट?
वही आपकी geography, history, international relations, right, science and technology, environment, तो ये सब चीज जो सिलेबस हैं वो आप पढ़ते हो यहाँ पे यूपीएससी के अंदर। तो स्टूडेंट्स को बहुत बार लगता है कि हाँ जी यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो नो डाउट अबाउट दैट कि हमारे पहले से स्टैटिक पोर्शन बहुत अच्छे से कवर है तो पीपीएससी हम आराम से कवर कर देंगे या क्लियर ही कर देंगे, कोई चक्कर है नहीं। But students this is not the right attitude. Actual में स्टेट पीसीएस और यूपीएससी के अंदर बहुत फ़र्क है, दिन रात का फ़र्क लगा सकते हो आप ऐसे। क्यों? क्योंकि दोनों की स्ट्रेटजी डिफरेंट है। यूपीएससी में जो स्ट्रेटजी है स्टूडेंट वो बहुत ही डिफरेंट है कंपेयर टू पीपीएससी। स्ट्रेटजी के ऊपर मैंने एक दिन पहले भी वीडियो बनाई थी कि what is strategy, right. Strategy क्या चीज़ है, कैसे बनाती है, बनती है स्ट्रेटजी, है ना, बेस्ट स्ट्रेटजी क्या होती है किसी भी एग्जाम को लेकर। तो स्ट्रेटजी पे मैं ऑलरेडी बात कर चुकी हूँ और अगर आपको नहीं पता तो आप मेरी प्रीवियस प्लेलिस्ट में जाकर देखिए, आपको पता चल जाएगा वीडियो के अंदर best strategy for the PCS मैंने एक करके वीडियो बनाई हुई है, वहाँ से आपको स्ट्रेटजी का आइडिया लगेगा। तो स्ट्रेटजी स्टूडेंट डिफरेंट है यूपीएससी और पीपीएससी की। पीपीएससी जो है वो स्टूडेंट एक स्टेट PCS एग्जाम है, एक पर्टिकुलर स्टेट का PCS एग्जाम है स्टूडेंट, जो स्टेट पीसीएस की एडमिनिस्ट्रेशन उसको कंडक्ट करवा रही है। तो स्टूडेंट इसमें जो जर्नल स्टडीज आएगी, जर्नल स्टडी इसके अंदर आएगी, वो स्टेट स्पेसिफिक आएगी, राइट। वो स्टेट स्पेसिफिक, स्टेट स्पेसिफिक का मतलब होता है स्टूडेंट कि आपको जो प्रिपरेशन है वो आपको स्टेट के हिसाब से करनी पड़ेगी। No doubt about that student की यहाँ पे आप जनरल स्टडी में जो आप जनरल सब्जेक्ट्स पढ़ते हो like polity, history, geography, science and technology, environment, economy, जो भी आप यहाँ पे पढ़ते हो, राइट, वो आपका काम आता है, उसका कुछ पोर्शन जो है वो आपका नो डाउट अबाउट दैट कि पीसीएस में कवर होता है आपका। बट इसका ये मतलब नहीं है कि आप पेपर ही क्लियर कर जाओगे, या मतलब आपको पेपर आप हंड्रेड परसेंट श्योर होके पहले ही चले जाते हो ओवर कॉन्फिडेंस के साथ कि हाँ जी मेरा तो हो ही जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। क्यों ऐसा नहीं है स्टूडेंट्स? बिकॉज क्यों ऐसा नहीं है? क्योंकि जो पीसीएस है, जो हमारा स्टेट पीसीएस है स्टूडेंट, उसमें जो वो डिमांड है, राइट, जो क्वेश्चन पेपर का जो उसका नेचर है वो रीजनल बेसिस है, राइट। वो रीजनल न्यूज़ कवर करेगा, रीजनल न्यूज़ कवर करेगा, सबसे पहली बात वो वहाँ से क्वेश्चन उठाएगा, प्लस वो रीजनल स्टैटिक से क्वेश्चन पुट करेगा। स्टैटिक मतलब कि पंजाब जीके से वो क्वेश्चन पुट करेगा, पंजाब की ज्योग्राफी, पंजाब की हिस्ट्री, पंजाब की इकोनॉमी, पंजाब की सोसाइटी, फोक डांसेस, हिस्ट्री, इनसे वो क्वेश्चन पुट करेगा। तो स्टूडेंट्स आपको रीजनल प्रिपेयर करना पड़ेगा। इट मीन्स कि जो भी आपका क्वेश्चन पेपर आएगा, फॉर एग्जाम्पल मैं सिर्फ एक सब्जेक्ट की बात करती हूँ, मान लो मैंने पॉलिटी की बात की, ठीक है, वो यूपीएससी में से आपने लक्ष्मीकांत पढ़ी है तो हो सकता है कि आप दो या तीन क्वेश्चंस जो हैं वो कर ले जाओ, ठीक है। बट हाँ, बाकी जो होंगे वो पंजाब की पॉलिटी से क्वेश्चन आएंगे, राइट। पंजाब की पॉलिटी से क्वेश्चंस आएंगे स्टूडेंट्स, उसको आपको कवर करना ही पड़ेगा। पंजाब की पॉलिटी से आएंगे, ठीक है। पंजाब के अंदर जो करंट न्यूज़ चल रही है वहाँ से क्वेश्चन पुट करेंगे वो पॉलिटी के। सो आपको ये वाला पोर्शन अलग से रेडी करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे आज जो वीडियो लेकर आई हूँ वो उसका पर्पज़ ही ये है कि अगर आप यूपीएससी के साथ साथ आप पंजाब पीसीएस को टारगेट कर रहे हो स्टूडेंट्स, तो you need to focus on the syllabus of PCS, ठीक है। You need to focus on the Punjab PCS syllabus. Syllabus को आप अच्छे से देखिए कि सिलेबस में क्या डिमांड है, राइट। खास करके स्पेशली आपका पंजाब जीके वाला पोर्शन, पंजाब की ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पंजाब की सोसाइटी, पंजाब का कल्चर, पंजाब का फोक डांस, पंजाब की हिस्ट्री, ये आपकी बहुत अच्छे से क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए, ठीक है स्टूडेंट्स। सेकेंड चीज student, regional current affairs. Regional current affairs you should prepare for the Punjab PCS, ये मस्ट है स्टूडेंट। इसको आप अगर कवर नहीं करोगे तो आप एग्जाम में एक तरीके से आप बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हो, ठीक है, राइट, बहुत बड़ा रिस्क है, ठीक है, एग्जाम के अंदर। मतलब रिस्क लेकर अगर आप पेपर दे रहे हो, इसका मतलब क्या, आप अनप्रिडिक्टेबल हो, आप श्योर नहीं हो, ठीक है, आप सीरियस नहीं हो उस एग्जाम को लेकर, है ना। क्लियर हो गया तुक्के से तो हो गया, किसी एक आधे की किस्मत चमक की तो, बाकी ऐसा होता नहीं है। या रियलिटी में इतनी कोई खास, मतलब मैंने कोई तेज किस्मत देखी नहीं है किसी की, ठीक है। तो रीजनल करंट अफेयर्स पे बहुत ज़्यादा फोकस करने की नीड है स्टूडेंट्स आपको, ठीक है। ओके, तो मैंने आपको कवर क्या करवाया वो चीज़ें देखते हैं, दोबारा से सुनिए आप। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप सबसे पहले पीसीएस के सिलेबस पे बहुत अच्छे से ध्यान दो, ठीक है। सिलेबस क्यों, कि उसमें डिमांड क्या है। दूसरी बात, रीजनल करंट अफेयर्स पे आपको फोकस करना पड़ेगा स्टूडेंट, रीजनल करंट अफेयर पे फोकस करना पड़ेगा आपको। तीसरी जो मेन चीज मैंने आपको बताई that is the Punjab GK, ठीक है। पंजाब जीके पे आपको बहुत अच्छे से फोकस करना पड़ेगा, उसकी ज्योग्राफी, उसकी हिस्ट्री, पंजाब की, पंजाब की इकोनॉमी, ठीक है, पंजाब की पॉलिटी, ठीक है, पंजाब का कल्चर, ठीक है, पंजाब की सोसाइटी, ये सब पोर्शन आपके बहुत अच्छे से कवर होने, ठीक है जी।
हाँ, फोर्थ चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप सिलेबस ध्यान से देखोगे तो प्रीलिम्स के अंदर यूपीएससी में आपका वर्ल्ड हिस्ट्री नहीं है, बट पंजाब की प्रीलिम्स में वर्ल्ड हिस्ट्री पूछी जाती है। सेकेंड चीज़, अगर आप ध्यान से सिलेबस देखोगे तो उसमें एक चीज़ और भी है एक्स्ट्रा, यूपीएससी के अंदर पॉलिटिकल थ्योरीज नहीं पूछी जाती, बट पंजाब के अंदर प्रीलिम्स में पॉलिटिकल थ्योरीज पे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि फेमिनिज्म, सोशलिज्म, कम्युनिज्म, राइट, इनके ऊपर क्वेश्चंस जो हैं वो बनते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो जो भी स्टूडेंट्स ये सोच रहे हैं कि हाँ जी हम जो है वो पंजाब जीके यूपीएससी के साथ साथ हम पंजाब पीसीएस को तो कर ही ले जाएंगे या हम किसी भी स्टेट को कर लेंगे, तो आप गलत सोच रहे हो स्टूडेंट्स। ठीक है, you need to change your strategy, you need to change your planning, ठीक है, for the Punjab PCS. Okay students, ठीक है, अब तो कोई डाउट नहीं है आपको? ठीक है जी, ओके स्टूडेंट। तो ठीक है स्टूडेंट, इसी के साथ मैं ये सेशन यहाँ पे ओवर करती हूँ और यहाँ पे मैं एक बहुत अच्छी अनाउंसमेंट करने वाली हूँ, दैट इज़ आज से, मतलब टुडे टुडे ऑन फर्स्ट नवंबर से हमारा लाइव बैच स्टार्ट होने जा रहा है फॉर द पंजाब पीसीएस। ठीक है, तो आप फटाफट से इवन रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। ये जो बैच है स्टूडेंट, ये ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन दोनों मोड में चलेगा। और स्टूडेंट्स सबसे बड़ी बात, इसमें लाइव प्लस रिकॉर्डेड दोनों टाइप के आपके लेक्चर्स जो हैं वो आपको मिलेंगे। ठीक है जी, लाइव प्लस रिकॉर्डेड। तो स्टूडेंट्स ऐसा अगर आपका आज का लेक्चर मिस भी हो जाता है तो कोई बात नहीं, आप रिकॉर्डेड देख सकते हो। ठीक है, वैसे भी आज इंट्रोडक्शन क्लास है, कोई स्टूडेंट आज रजिस्ट्रेशन करता है मेरी इस वीडियो को देखकर या कल करता है, सो डोंट वरी, आपका कवर हो जाएगा। ठीक है, ट्रस्ट मी। तो आप जो है ये बैच फटाफट से ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है जी, ओके ओके स्टूडेंट्स, तो मैं ये सेशन कर रही हूँ यहाँ पे over. Thank you, thank you so much, have a nice day.